Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी अपना everyday after bath skin care and ये जो ग्लो आप मेरे फेस पर देख रहे हो इसका राज मैं आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। जो जो प्रोडक्ट्स मैं वीडियो में यूज़ करूँगी उन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। So let get start the video. सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ Khadi नेचुरल का मिक्स फ्रूट फेस वॉश। मैं ये लास्ट थ्री ईयर से यूज़ कर रही हूँ। It's my favourite face wash. अच्छे से रब करते हुए मैं अपने फेस को क्लीन कर लूँगी, then wash out with normal water. And आप देख सकते हो कि ओनली फेस वॉश के बाद ही मेरा फेस कितना ज़्यादा क्लियर एंड ग्लोई लग रहा है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Kama का rose water as a toner. कभी भी क्लींजिंग के बाद टोनर अप्लाई करना मत भूलना, क्योंकि क्लींजिंग के बाद हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं और उसको मिनिमाइज करने के लिए हम टोनर अप्लाई करते हैं। एक दो मिनट के लिए टोनर अप्लाई करने के बाद फेस को ओपन छोड़ देंगे। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Lotus की sunscreen, अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी and also apply on my neck. Sunscreen भी आपको कभी भी स्किप नहीं करनी है, हमेशा अपने skincare में ऐड करनी है एंड बिफोर makeup अप्लाई करनी है। इसके बाद मैं अपने लिप्स को मॉइस्चराइज करने के लिए Aegte का lip and cheek tint apply कर रही हूँ और अपने लिप्स पर अप्लाई कर लूँगी। तो यहाँ पर कंप्लीट होता है मेरा after bath skin care routine. आप भी ये daily after bath skin care routine follow करें, अपनी स्किन को सॉफ्ट, glowing एंड क्लियर बनाएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, do like, share and subscribe. Thanks for watching.